मैं इतिहास हाँ, हाँ, मैं इतिहास हाँ, समेदे गेड़नाड हर पल हर छिन नमे पन्ने मेरियां यादा विच समोय जान देने नमिया कहानिया नमे पर करन मेरी आखां सामने सदीव हो गुजर देने आओ, अज तो हानू सकॉटलेंड दे पंथ दर्धियां बलो, गरीबी अते पंथक बेगानगी दा सित्म सह रहे कबीलें ले कीतियां जा रहे यां, निश्काम सेवामा दी गाथा सनों दा हाँ हाँ, गुरू प्यारियो, एप पंथ दर्धी सेख कॉंसल अफ सकॉटलेंड दे सेवादार ने, जो सदियां तों घरीबी अते जलालत पर पूर जिंदगी ज्याओं रहे शिकलीगर, वंचारियां अते होर्क विल्यांदी जीवन शैली बदरन लई, दिन रात व्याउंत बंधियां कर दे, गुरु नानक साहिव दे फल्सफे सरबत दे पले दे, पूरा उतरन लई तत पर रेंदेने इस साल सिक कॉंसल अफ स्कॉटलेंड दे सेवादार, 11 फरवरी 2017 नू, 36 गड़ गुर्द्वारा सिंग सबाज जिला दुर्ग विखे पहुंचे, ताउं थे डाक्टर अते नर्सा, चिट्टे मोतियदा चेक अप कर रहे सन, क्योंके 36 गड़ एरिज मोतियदी बहुत परमार है, सिक कॉंसल अफ स्कॉटलेंड वल्लो लगाया जानवाला एप पंजबा, चिट्टे मोतियदा केंप सी, इस तरान, 160 मृजदा नू, इस बिमारी तो रहत मिली है, सिंग सबा गुरु कर दी कमेटी दे सहयोग नाल, इस केंप विच तकरीबन 500 मृजदा चेक अप कीता गय सिक कॉंसल अफ स्कॉटलेंड दुर्ग अते स्कॉटलेंड दी संगदा तानवाद कर दी है, जिनादे सहयोग नाल इन्ना वड़ाव प्राला संभव हो सक्या है सोड़ां फरवरी दी रात नू ट्रेन ते स्वार होके एगुर्सिक, स्तारां फरवरी स्वेरे तस वजे पुपाल स्टेशन ते पहुँच गय 11 वजे तों 12 वजे उत्वे मीटिंग कीती 1 वजे 22 सवार होके 5 वजे शामी अंदावर पहुंचे जित्वों शाम 5 वजे गड़ी ते सवार होके रात 8 वजे पंडाली गुर्द्वारा मकंशा लुबाना पहुंच के लंगर पानी शक्या अते अरहम कीता सिख कॉंसल अफ सकॉटलेंड वलो निरंतर लड़कियानों हुनरमंद बनाओं लई सडाई दी ट्रेनिंग दिती जा रही है 18 अते 19 फरवरी नों सडाई सिखन वालिया इनना लड़कियान दे अमतिहान दी कड़ी है कपडे कटन अते स्याउन दे टेस्ट लए जा रहे ने पंडाली अते बड़बाह दोहां सेंटरां विचों 84 बच्चिगाने टेस्ट पास कीता है ए नेक कार्ज करदयां सिख कॉंसल अफ स्कॉटलेंड दे सेवकां दे चेरें ते गुरु दे शुकराने वज्जों राणक देखी जा रही सी वी फरवरी स्वेरे सुख्मनी सहब जी दे पाठां दे पोग पाए गए गुरबानी कीरतन अते कथा विचार होई अते अरदा सुपरंत गुरु का लंगर शकनतों बाद टेस्ट विचों पासों यां बच्चियां नू सर्टिफकेट देते गए इनना बच्चियां नू सलाई मशीना फ्री देतीयां गए जा सिक कॉंसल अफ स्कॉर्टलेंड वलों इनना बच्चियां पासों वादे भी ले गए के बच्चिंगा एक एक होर बच्ची नो फ्री सलाईदा कम स्खाउन गिया सिक कॉंसल आफ स्कॉटलेंड दे सेवक 21 फरवरी नो पैंड हथावडा पहुंचे जिते गुरू का अरदी इमार्थ पिशले पंच साल तों दूरी पई सी प्रोजेक्ट मनेजर तरंदीप सिंग संदर अते संजीवन सिंग परचारक ने संगता नाल गलबाद कीती अते कॉंसल ने इसनो पूरा क्राउन दा फैसला लिया अज 21 फरवरी है गुर्द्वारा सहव दे उदकाटन मौके संगता विच पारी उत्शा है नगर कीरतन दे रूब बच जुगो जुग अटल शिरी गुरु गरांस सहव जीनों बड़ी शर्दा नाल लेंदा जा रहे है संगता जोश विच ने इस समय एक हजार तो वद संगता शब्द पढ़ दियां जैकारे लौदियां नगारे वजाओ दियां गुर्द्वारा सहब पहुंचिगा ने शिरी गुरु गरांस सहव जीदा प्रकाश कीता गया है गुर्बानी कीरतन दे कथा विचाराओ परंद गुरु का लंगर अतुट भरताया गया है सेवका ने संगता तुआ गया लेकि रात नों गड़ी राही पंडूरना चले पा देतेने बाई फरवरी स्वेरे सडाई सिखन वालियां बच्चियां आदे कपडे स्याउन दे टेस्ट ले जानगे उन्नी बच्चियां ने टेस्ट पास कीता है उन्ना नों सर्टीफकेट देके सनमानित कारंदे नाल नाल स्वेमान पर पूर जिन्दिगी जहुन लई स्डाई मशीना फरी दितियां गेंजाने एथे सरदार मलकी सिंग बल नागपुर वाले वी अपनी टीम लेके पहुंचे ने उन्ना नाल आणवाले प्रोजेक्टां बारे लंबी चोड़ी विचार चर्चा हुई है हुन सिख कॉंसल आफ स्कॉर्ट लेंड दे जथे ने वापसी पंजाब वल कीती है सिख कॉंसल आफ स्कॉर्ट लेंड वननों संगता नूं गुर्द्वरा सहबान दे दर्शन कराउन दा उप्रालावी अरंब्या गया है स्कॉर्ट लेंड दियां संगता दे सहयोग नाल सिखली गरवन जारे यां ते होरना कवील्यां दे तक्रीबन एक सो सतर यात्रिया नूं दर्शन करंदा सुभा गस हमा मिल्या है अज स्ताई फरवरी दोहजार स्तारा है सिखली गर वन जारे ते होरक बील्यां दे गुर्षिक जथे दे रूपबच अमिर्थ सर दे रेलवे स्टेशन ते पुंचे ने स्टेशन ते ही इना गुर्षिक ने गुरू दी नगरी दी मिटी मतहला के गुरू नू सजदा कीता है अते उस पवित्तर तर ती ते जाना वार्नवाले शहिदा प्रती नतमस दखोई ने पंथ दर्दियो बेशक मैं इतिहास हां पर मेरी कलम भी लिख देयां डोल जन्दी है जदो सिकली गर वन जारेयां ते होरक भी लेंदा गृपड़ा जेहा कोई सिक्ख स्कॉट लेंडे सेवकानू आखदा हमें अमर्थ सर ले चलो हां हमें अमर्थ सर ले चलो गृर सिखो इना हालाद दे मार्यां कोड़े इनने पैसे भी नहीं के अमर्थ सर जाके दर्बार सहब चबराजमान अपने गुरु दे चरना दी छोपा सकन पर होन स्कॉट लेंड दियां संगतां दे सहयोग नाले संभव हो सक्या है शरोमनी कमेटी दियां बसा राही माता गंगा जी नवास वेचे ना दे रैन दा योग परबंद शरोमनी गुर्द्वारा परबंद कमेटी वलों कीता गया है दर्बार सहब दे दर्शन कर नुपरांद संगता ने अराम कीता है चार वजे शामी संगता दा शरी गुरु हर किशन साहव सकूल वेच चीफ खालसा दिवान वाड़ावलों घरम जोशी नर स्वागत कीता गया है सुलखन सिंग समरा चीफ खालसा दिवान वाड़ानों बेंती कर रहेने के तोहड़े सौत वद सकूल चल देने तैना लोडवन्दा वास्ते भी कोई सकूल खोल देो चीफ खालसा दिवान दे परदा अनस्तार चरण जी सिंग आख देने के सकूल ता शाहिदे नीचेती संभव नहीं होएगा पर वादा कर देने के ना ग्रीब की बील्यां दे सौ बच्चे अपने सकूलां वेचे जरूर पड़ाऊंगे अते उनना दे रैंड सेन अते रोटी कपड़े दा खर्चा भी वाब करनगे स्थार जस्जी सिंग अलू वालिया दे परबंदा हेट पंजाब प्रेस अते टीवी वाले अप अपने कैमरे लेके संगता दे इंट्रिवू ले रहेने वाक्याई इतिहासक पलने दूसरा देन है अज हरी मंदर सहब दे दर्शन करके संगता गद गद हो गयाने उस्तो प्रंथ संगता ने गुरू दी बक्षश लंगर चक्या है गुर्द्वारें दे दर्शन करवाणदा श्रोमनिक मेटी ने बहुत वधिया परबंद किता है अज जथा गुर्द्वारा छेहटा साहब गुरू की वडाली सन साहब बाबा बुड़ा जी बीड साहब गुर्द्वारा तरंतारं साहब गुएंदवाल साहब अति गुर्द्वारा खडूर सहब दे दर्शन कर रहे है बाबा सेवा सेंग जी कार सेवा वड़े सारियां संगतानू जीयाय आख रेने ते नाल ही संगतानू लंगर शकन दी बेंति भी कर रेने जथा वापस अमर्सर माता गंगा जी हाल विखे अराम करनो प्रांद पहली मार्च दोहजार स्तारा नो तकरीबन बारा वजे बसा रही सुल्तान पुर लोदी अते सीचे वार दी कुटिया विखे आके रुक्या है संगता दे लंगर शकन उपरांद उननों वेई दी महतता बारे दस्या गया है एवी दस्या गया है किस तरह संथ बलवीर सिंग सीचे वार ने संगता दे सहयोग नाड गुरु नानक सहब दी बक्षी इस वेई नो साफ कीता इस बारे एक फिलम भी दिखाई गई संगता ने वेई दे पुवित्तर जलनों सपर्श भी कीता ते फिर बेर साहिव गुर्द्वारा साहिव दे दर्शन कीते श्रोमनी कमेटी दी परचार की भी बी तरलोचन का और ने सारे एतिहास गुर्द्वारें दा एतिहास बड़े ही विस्तार नाड दस्या है ते संगता ने बड़े ही त्यानल सर्वन कीता है सिक काउंसल ओफ स्कॉट्लेंड दे सरगर्म मेंबर स्तार गुर्मेल सिंग तामीवी जथे दी सिवा लई तक पर रहे ते नागपर तो आई संगत लई होर ना सिवामा तो इलावा जलंदर रेलवे स्टेशन ते लंगर लाउन दियां सिवामान बाया सिक काउंसल ओफ स्कॉट्लेंड ने महसूस कीता के संगता नूं गुर्द्वारा सहव दे दर्शन करोने ता जरूरी है नही पर नाल दी नाल पंजाब दे पिंडा दे हालात भारे वी जानू करोना जरूरी है ऐसलिए उनना दा ठहराओ सिख काउंसल ओफ स्कॉट्लेंड दे अंथक योद दे तरंदीप संग संधर दे पैंड निहालगड विखे करवाया गया जिते उननों चा आते पकोड़ें दा लंगर चकाया गया अते सारानों सरोपाउंनार संवानित भी कीता गया इनना संमाना नो मैंचा बीबियाने चुनी दे रूपच सिरते लेलेया अते पुर्शाने पागड दे रूपच सिरते सजा लेया एंज केसरी रंग विचरंग्या खाल साईद रया सतना उम्भाहे गुरुदा चाप कर देया बोले सो नहाल दे जकारे लोंदेया गुरु नानक दी महमा गौँदेया पेंड फते पर पहुंचेया एथे वी संगते ना पुले विसरे वीरांदी सेवा तो वंजे नहीं सी रहन चोंदी उना ने भी संगत नु रुखनली बेंती कीती ते गुरुदारा सःविके उतारा कीता गया चापाड़ दी सेवा उप्रांथ संगता ने खाल से धी जनम भूमाई श्री आनांदपर सहसे वालनो चाले पाए देर रात बसां श्री अनांदपर सहवे के पूंचिया उते ही कमेटी वलनों रहन दा बेहद बद्या परबंद कीता गया सी रादा लंगर शकन उपरांथ संगता ने विश्राम कीता दो मार्चनों स्वेरे गौरदारा सिरी केसगट सहवे दर्शन कीते अथे भी बीतर लोचन का और वलनों गौरदारा सहव दी महत्ता संगता नों दसी गई इस तों बाद विरास्ते खालसा देखन वास्ते संगता ने चाले पाए वा क्या ही विरास्ते खालसा किसे अजूबे नड़ो कट नहीं है हाँ खालसा कि मैं किसे तो कट हो सकता है संगता आप मोहरे आखरी याने कि इस तरह दी जगा असी फिल्मा विचता शायद देखी हुएगी पर असल विच अकी देखांगे ये सुपने विच भी नहीं सी सूचया गद गद हो या संगता आपस विच गलां कर रही हैंने किसी किन्य पागा माले हाँ जो गुर्दवारें दे इस तरह दे स्थाना दे दर्शन कर रहे हाँ होन लोहगड साब दे दर्शन उपरंद वापस रहैशवल जानदा समा है क्योंके श्रोमनी कमेटी दे परदान परफेसर कृपाल सिंग बढ़ूंगर ने वी संगता नू सनमानत करना है संगता नू हाल विच बठाया गया है जिते श्रोमनी कमेटी दे परदान प्रोफेसर कृपाल सिंग बढूंगर अते सिख्या मंतरी डॉक्टर दलजी सिंग चीमा पुंचे ने संगता दे सनमुक सिकली गर ते वन जारें दी कम्यूनिटी नू मुक ताराविच शामल करली यतनशीर होन दे वादे भी कीते गए ने जथे दे मेंबरा नू सनमानत भी कीता गया है गुर्दीप सिंग सम्रावलों कॉंसल दे कीते कम्मा दा वेरवा भी दस्या जा रहे है श्री अनपर साहिवतों तेन मार्च नू जथे दी रवानगी होई है ते जथा गुर्द्वारा प्रवार वे छोड़ा साहिव गुर्द्वार वे छोड़के जरूर कुरलाया होना है पर अजमड सिकली गरांदियां अखांचों अपने गुरु दी याद विच वगदे नीर नू तक के मड उस पानी नू दर्दी कसक जरूर महसूस होई होएगी मथा टेकन उपरांद संगता बैठ के या तिवी भी तरलो चनकार ने गुरु जी दायते हास दसना अरंब कीता जयाँ जयो जयो यते हास दसते गए हर आख नम हुंदी गई विचोड़े दे दर्दनू मन वेच वसाई संगता गुर्द्वारा चमकार सहबले इरवाना पाई मोती मेरा साहब दर्शन कीते है ते संगता ने दीवान तोडर मल दी हवेली देखन दी इच्छा फरकट कीती हवेली दे दर्शन करवाए गए शायद एही एक परातन निशानी बची है सरहांद दी कहानी सुनौन लई दुनिया दे सब तो छोटी उमर दे शहीद दसम पादशा दे छूटे साहब दाद्यां परती अकीदत दे फुल पेंट कर लिये जथा सरहंद दी तर्टी ते नतमस तक हो रहा है मैं इतिहास हां मैं इतिहास देख रहां एस सिखी दे वार से सजदा कर रहे ने उस ठंडे बुर्चनू जिते माता गुजरी छोटे साहब दा लासानी शहीदी लई प्रेर दी खुद शहीद हो गई बाबा सुरावर सिंग अते बाबा फते सिंग दियां बातां पाउंदे जथे दे मेंबर दे रात सुते अते चार मार्च दे अमरत विडे दिल्ली वल चाले पादे दिल्ली पाँचे जथे नु सार इजद सिंग अते उनना दी शरीके है याद ने जी आया केहा सिरी अज्जस संग ने जथे दे सफर नो दिली वच याद खारी पनोड लेई पूरन से योग देता रात गुरद्वारा सीसकंज साहिब एके रैन दा बंदोबस्त कीता गया दूसरी सवेर गुरद्वारा सीसकंज साहिब दर्शन करन उपरंथ संगत ने गुरद्वारा मजनु का टिला गुरद्वारा रकाब घंच ते गुरद्वारा बंगला साहिब दर्शना उपरंथ गुरद्वारा बंगला साहिब आके विश्राम कीता गुर्द्वारा बंगला साइब तो बाद संगता नू गेटवे आफ इंडिया दे दर्शन करवाए गए जथा छे मार्च स्विरे नाश्टा करन तो बाद गुर्द्वारा स्वाशनगर विखे पहुंचिया जथे सारिज्ज सिंग ने गुर्द्वारा कमेटी वल्लों संगता दे सन्वान लई प्रबंद कीते संग गुरु कर दे जथे वल्लों कीर्थन कीता गया सिकली गर ते वनचारया नू होर उत्शाहत कर ली विचार चर्चा कीती गई एसमो के एक मिटी ने परोसा दवाया कि ओवी सिक कांसल आफ स्कॉटलेंड ना रल के होर भी लुडिंदे कदम चुकनगे मैं इतिहास हां मैं इतिहास बेबाख हो के आखांगा के जदो पंजाबियां दी मात पूमी अते सिक्खां दे अपने अस्थान पंजाब वेच नौजवान केस कतल करवा रहे ने उस समें देश दे होरना पागा वेच सिकली गर बन जारे ते होरना कभीलियां दे लोक आज भी गुरू दी बक्षिश के सांदी संबाल बड़ी इज़त नाल कर देने मैं देख रहां ऐस जथे दी कीती सेवा अते गुर्दवारा साहिब दे करवाए दर्शनां दा मनतव पूरा हो रहे है ओ देखो ओ देखो गर सिकली गर वीरा विचो एक पतेत सिक उठ रहा है ते प्रबंदकानों बेंती कर रहा है कि मैं नू बक्ष लाओ सिरोपाव बक्षिश करो तांके पवेकवेच मेरे ते गुरू सहब किरपा करना ते मैं रोमा दी भीहद भी ना करा स्कार्टलेंड दी संगत सिक कौंसल ते इंडिया दी संगत दे आपसी सही योग अते उद्दम दे सार्थक नतीजे निश्चे ही पंथनू चड़ दी कलावाल जरूर लह जानगे होन सिकली कर वीरां दे मन वेच रता को काल है हाँ करींचा आणदी काल नहीं सगो करींचा के दसना चाओं देने कि उन्दाने गुरू करा दे गुरू सहब दे अते अपने पंजाब दे दर्शन करके किनली वड़ी कमाई कर लई है गुरू प्यारेों वे इसनू वड़ी कम ही गिनदेने हौन विदाई दा समा आगया है स्टेशन ते ट्रेन दा इंतजार हो रहे है समा करता जा रहे है पर गल्ना वदिना जा रहिया ने मैं देख रहां अपने हम साया नल गल्ना कर देयां सिकली गर पावक हो रहे ने पावकताता सिक कॉंसल अफ स्कॉटलेंड दे सेवका मेच भी है होरना संगता मेच भी है हंजू उन्ना देवी नहीं रुक रहे ते हंजू इन्ना देवी नहीं धम रहे अपने प्यारयां तो विछडन दे अजीब मनसर नू मैं सिक पंत दे सुनेरी वरके वज्जों संभा के रखांगा हां मैं अतिहास इस सुनेरी वरके नू हिक नाड़ा के रखांगा गड़ी आ गी है जाना तब पहणा ही है और देखो गड़ी तूर्दी तबी सिक ली गर ते सिक कौंसल दियां संग ता कि मैं ता ता के गलबकडियां पारें याने ते अखीर गटी अक्षों उल्ले हो गई है स्कॉटलेंड दी संग दे पैर वापस तुरन तो संगोच कर रहे ने मैं देख रहे हूँ इनना गुरू कर दे से वदरा दियां समुंदर वर गियां डूंगियां अखां जिवें कुछ गवाच क्या हुवे नदा बस जी कुछ पले रहा ता सिकली गर्मन जारें दिया यादा जो तमाम उमर इनना दे चेत्यां विच वसिगां रहे गियां मनानू सकून देनगियां के पंथने जिनना वीरानू सदियां बद्धी विसार छट्या सी उनना नू मड़तो कलावे वच लेंड दी सेवा गुरु सहेब ने सिक कॉंसल आफ सकाटलेंड नू बक्षी है हाँ संगत जी मेहतिहास हाँ मेरा कमता लिखना ते ब्यान करना ही हुदा पर अज मेरा भी सिर्चुक दा सकाटलेंड वस्ती सिक संगत अगे सिक कॉंसल आफ सकाटलेंड दे सिवा तारां के अते इंडिया बेठे न दे से हैं योगियां सावे जिन्ना ने पंत दी सेवानू अपना कस्ब बना लिया है वा क्या ही तान्ने गुरू ते तान्ने गुरू दियां संगता वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फते